हेलो, आज मैं लेकर आई हूँ आप सभी के लिए motichoor ke ladoo की रेसिपी। अगर आप फर्स्ट टाइम भी बनाओगे तो आपके लड्डू जो हैं बिल्कुल परफेक्ट बनेंगे, ना किसी झारे की मदद से बनाएंगे। बहुत ही आसानी से आप इसको घर में बना सकते हो, बिल्कुल परफेक्ट बनेंगे और घर में सबको पसंद भी आएंगे। motichoor ke ladoo सबको पसंद आते हैं और अगर वो घर के बने हो तो बात ही क्या है, इनको आप बिल्कुल परफेक्ट तरीके से बना सकते हो। तो आपके भी लड्डू इसी तरीके से परफेक्ट बने तो प्लीज़ रेसिपी को पूरा देखिएगा और आपके भी इसी तरीके से लड्डू जो हैं बिल्कुल सॉफ्ट बनेंगे और अंदर तक जूसी बनेंगे। तो मैंने यहाँ पर डेढ़ कप besan लिया है, जो हमारा घर का नॉर्मल besan होता है, मैंने वही लिया है। और इसमें हम पिंच ऑफ Baking soda डाल देंगे। सोडा डालने से जो हमारी बूंदियाँ हैं वो बहुत ही बढ़िया बनेंगी। अब हम इसमें पानी को थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करते जाएंगे। अगर एक साथ डाल दोगे तो इसमें गुठलियाँ पड़ जाएंगी। और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा फूड कलर। तो मैंने यहाँ पर टोटल एक कप और चार चम्मच पानी का यूज़ किया। अब हम इसकी चाशनी बनाएंगे। तो यहाँ पर मैंने सवा कप चीनी ली है, एक कप पानी लेंगे और इसके अंदर डाल देंगे। और इसको थोड़ा सा मिक्स करने के बाद मैंने थोड़े से केसर के धागों को पानी में भिगो दिया था, वो भी इसके अंदर डाल देंगे। आप चाहो तो इसमें इलायची पाउडर डाल सकते हो, मैं नहीं डाल रही हूँ। और इसको हमें कोई चाशनी नहीं बनानी है, बस इसमें चीनी घुलने तक और, और ये थोड़ी सी चिपचिपी हो जाए उतनी देर तक हमें इसको पकाना। चाशनी बन गई है। यहाँ पर मैं लड्डू को देसी घी में बनाऊँगी क्योंकि देसी घी में बनाने से लड्डू बहुत टेस्टी बनते हैं। आप चाहो तो तेल में भी बना सकते हो। तो मैंने एक पाइपिंग बैग लिया जो हम केक वगैरह की डेकोरेशन के लिए यूज़ करते हैं। उसमें दो चम्मच हम batter डाल देंगे और इसको अच्छे से घुमा घुमा कर ऊपर से सील कर देंगे। आप चाहो तो ऊपर रबड़ भी लगा सकते हो। और एक बहुत ही छोटा सा हम यहाँ पर कट लगाएंगे। जितना छोटा आप उतनी ही boondi आपकी परफेक्ट बनेगी। अब यहाँ पर मेरा घी अच्छे से गर्म था तो मैंने थोड़ा सा ऊपर से करके और हाथ को घुमा घुमा कर इसके अंदर batter को ऊपर से डाल दिया। और हम इसको दो से तीन मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। गैस की फ्लेम यहाँ पर मीडियम करनी है और इस तरीके की छलनी से हम इसको निकाल लेंगे क्योंकि इसमें बूंदियाँ बहुत ही छोटी-छोटी बनी थी तो झारे से ये निकल के नहीं आ रही थी। जितना ऊपर से आप इसमें डालोगे और थोड़ा सा दूर होकर डालोगे उतनी ही boondi आपकी परफेक्ट बनेगी। फ्लेम बिल्कुल भी हाई नहीं करनी है, नहीं तो ये बूंदियाँ जल जाएंगी क्योंकि ये बहुत ज़्यादा छोटी हैं। तो यहाँ पर मैंने देखिए दो बैच बना लिए हैं। और अगर आपके पास पाइपिंग बैग नहीं है तो भी मैं आपको दिखाती हूँ कि आपको क्या करना है। तो मैंने यहाँ पर एक नमक की थैली ली है, उसको अच्छे से मैंने धोकर साफ़ कर लिया था। इसमें भी मैं दो चम्मच batter डालूंगी। Batter देखिए आपका बिल्कुल अच्छे से टिप टिप करके बहना चाहिए, उतनी आपको पतला करना है। और इसको भी हम अच्छे से घुमाकर और ऊपर से सील कर देंगे। तो मैंने अच्छे से रोल कर दिया इसको ऊपर से। और पहले तो इसके साइडों का हम निकाल देंगे और ऊपर एक छोटा सा हम कट लगा लेंगे ताकि batter इसमें से आराम से निकल जाए।
जब मैंने नमक की थैली का यूज़ करके बूंदियाँ बनाई तो थोड़ी सी बड़ी बनी क्योंकि मेरे से थोड़ा सा कट ज़्यादा लग गया था। अब आपके पास नमक की थैली है तो उसका यूज़ करके आप बना सकते हो और अगर पाइपिंग बैग है तो उससे भी बना सकते हो। तो एक बार इस रेसिपी का ज़रूर ट्राई कीजिएगा। देखिए मैं दोनों तरीके की पन्नियों से जो मैंने बूंदियाँ बनाई हैं वो मैं आपको डिफरेंस दिखा रही हूँ। जो मेरी बूंदियाँ थोड़ी सी बड़ी बनी थी तो मैं उनको हाथों से क्रश कर लूँगी या फिर मैं एक पटैटो मैशर से भी इनको मैश कर लूँगी या फिर आप मिक्सी में घुमा कर भी हल्का सा इनको यूज़ कर सकते हो। बहुत ही सॉफ्ट बूंदियाँ बनी थी। अब यहाँ पर सारी बूंदियाँ मेरी रेडी हो गई हैं। अब मेरी चाशनी जो थी वो भी तैयार थी तो हम ये सारा मिक्सचर जो है वो चाशनी के अंदर डाल देंगे और एक से दो मिनट के लिए इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अंदर हम ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे। ड्राई फ्रूट्स में मैंने काजू और मगज लिए हैं और इसके अंदर मिक्स करने के बाद हम इसको गैस पर रख देंगे और तीन से चार मिनट तक कुक कर लेंगे। तीन से चार मिनट तक ही करना है, इससे ज़्यादा हम नहीं करेंगे, नहीं तो हमारी चाशनी गाढ़ी हो जाएगी और हमारे लड्डू टाइट बनेंगे और इसको हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। जब ये हाथ से छूने लायक हो जाएँ तो हम एक हाथ में थोड़ा सा बैटर लेंगे, जितने छोटे या बड़े आपको लड्डू बनाने हैं और हम इनके लड्डू बांधते जाएँगे। हर ओकेजन पर जो ये लड्डू हैं, motichoor Ke ladoo सब घरों में पसंद किए जाते हैं और बनाए जाते हैं। अभी तो गणेश चतुर्थी भी चल रही है और एकदम इतने परफेक्ट और जूसी लड्डू बने थे कि सबको बहुत ज़्यादा पसंद आए थे। अब मैंने सारे लड्डू इसी तरीके से बना लिए हैं। अगर आपको भी ये रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर करना मत भूलिए।